Hi guys welcome to my channel ABC.Divya और मैं हूँ दिव्या। आज हम बनाएंगे Salted peanuts. इसे नमक चढ़ी हुई मूंगफली भी बोलते हैं, singdana भी बोलते हैं और इसे एक बार बनाकर रख लीजिए और महीनों तक खाइए, खराब भी नहीं होगी। बहुत ही अच्छी Recipe है। आइए देखते हैं हम इसे कैसे बनाएंगे। नमक वाली मूंगफली बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम मूंगफली ली है। इसे हम बॉईल करेंगे। बॉईल करने के लिए मैंने एक पतीला लिया है, उसमें डालेंगे एक गिलास पानी और डाल देंगे हम मूंगफली। इसमें मैं डालूंगी एक चम्मच नमक और इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पे इसे एक बार मिक्स कर लिया है और इसकी बॉईल आने तक वेट करेंगे। दो बॉईल लेंगे, पाँच मिनट लगेंगे बॉईल आने में और इसे हम बीच-बीच में मिक्स भी करते जाएंगे। आपको लगेगा आपकी मूंगफली का कलर लाइट हो रहा है। और ये देखिए चार से पाँच मिनट हो गए हैं और एक बॉईल भी आ गई है हमारी मूंगफली में। दो बॉईल आने के बाद हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। गैस की फ्लेम बंद करने के बाद हम मूंगफली को पानी से अलग कर लेंगे। मैंने यहाँ पे चलनी ली है मूंगफली को पानी से अलग करने के लिए। और ये देखिए अब मैं यहाँ पे एक कपड़ा लूँगी, उसके ऊपर हम मूंगफली को फैला देंगे। मूंगफली के अंदर जो भी एक्स्ट्रा नमी होगी, पानी होगा, वो निकल जाएगा। दो तीन मिनट के लिए रखेंगे हम इसे। अच्छे से फैला के हम कपड़े के ऊपर रख देंगे। और ये देखिए दो तीन मिनट हो गए हैं, हमारी मूंगफली में जो भी एक्स्ट्रा पानी था वो सब कपड़े में आ गया है। अब हम लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैं डालूंगी नमक। मैं यहाँ पे यूज़ करा हुआ नमक लिया है, मैं इसे बेकिंग में यूज़ करती हूँ नमक को, वही वाला नमक हम फिर से यूज़ करेंगे। इसे हम गर्म होने देंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे हमारी मूंगफली। इसे हम मिक्स कर लेंगे। और अब आप देखिएगा कि मूंगफली के ऊपर सारा नमक चिपक गया है। आप डरिएगा मत, मूंगफली में नमक चिपक जाए। ये जैसे जैसे गर्म होते जाएगा ना, नमक निकलते जाएगा। इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। पाँच से सात मिनट में हमारी मूंगफली सिक जाएगी। और ये देखिए हमारी मूंगफली में से नमक अलग हो गया है ना। बस हमारी मूंगफली भी सीख गई है। मैं आप चेक करती हूँ। हम मूंगफली लेंगे हाथ में और इसे क्रश करेंगे। क्रश करेंगे, सारे छिलके आसानी से अलग हो रहे हैं, मतलब हमारी मूंगफली सीख चुकी है। अब मूंगफली को हम पाँच मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। हमारी मूंगफली और कढ़ाई ठंडी हो गई है। अब हम इसमें से नमक अलग कर लेंगे। मैंने एक चलनी ली है, उसमें हम नमक को अलग कर लेंगे।
आप नमक वाले सिंगदाने बनाकर महीनों तक रख सकते हैं, ये ख़राब भी नहीं होते। एयर टाइट कंटेनर में भर के रख दीजिएगा और ये हमारे रोस्टेड पीनट बन करके तैयार हो गए हैं।
यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। आप मुझे सभी सोशल एप्लीकेशंस पे फॉलो कर सकते हैं, सभी के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए, आप मुझे वहां पे जाके ज़रूर फॉलो करिएगा। मैं मिलूंगी आपको एक और नई Recipe के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।